हेलो दोस्तों, नमस्कार। रिम्पी राइजर चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ शादियों में बनने वाला मटर पनीर की सब्जी, जिसे खाने के बाद आप घर में बार बार बनाएँगे, सभी उंगलियाँ चाट चाट कर खाएँगे। इसमें एक सीक्रेट मसाला भी है, जिसे डालने पर हमारी सब्जी का टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ में कईयों के मटर खाने पर गैस की प्रॉब्लम होने लगती है, जिसके कारण वह खा नहीं पाते हैं। लेकिन आप यदि ये मसाला डालेंगी तो उनकी पेट संबंधी समस्या नहीं रहेगी, कम के बराबर रहेगी, या क्या पता किसी की नहीं हो। मटर पनीर की सब्जी को बनाने के लिए मैंने इसमें 250 ग्राम पनीर लिया है, दो प्याज लिए हैं, हरी मिर्च लिया है, अदरक लिया है, लहसुन और टमाटर। इन सभी को रफली चॉप कर लेंगे, यानी कि मोटा मोटा काटेंगे, बहुत बारीक नहीं काटेंगे। अब एक पैन में तेल लेंगे दो चम्मच, और उसमें जो चॉप किया हुआ क्यूब में काटा हुआ पनीर है उन सभी को सेलो फ्राई करेंगे। हल्का फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है। ये एक ऑप्शनल है, आप पनीर को फ्राई भी कर सकती हैं और नहीं भी कर सकती हैं, जैसी आपकी इच्छा। लेकिन मटर पनीर की सब्जी में पनीर को यदि हम थोड़ा सा सेंक लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं, तो सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। इसलिए हम लोग पनीर को सिर्फ हल्का ही फ्राई करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। देखिए कितना हल्का है, बहुत ज़्यादा नहीं फ्राई किया हुआ है, लाल नहीं किया हुआ है, बस हल्का सा पिंकिश येलोइश आ जाए, बस ऐसा ही फ्राई करना है। और हाँ, इसमें एक बात और, जब आप पनीर फ्राई करें तो उसे हल्का गर्म पानी में ज़रूर डालें। ऐसा होटल में भी किया जाता है। पनीर को गर्म पानी में डालने से क्या होता है कि पनीर सॉफ्ट हो जाता है, वह चीवी नहीं होता, मतलब वो खिंचता नहीं है। और हमारा जो तेल बचा है ना पैन में, उसमें हम रफली चॉप किया हुआ प्याज, लहसुन, अदरक को डालकर कुछ सेकंड चलाएंगे। अब टमाटर डालेंगे और इसे हल्का गलने तक पकाएंगे। ठंडा होने के लिए इसे एक तरफ रख देंगे। एक कढ़ाई लेंगे, दो बड़ा चम्मच उसमें तेल डालेंगे। उसी तेल में एक बड़ा चम्मच देसी घी भी डालेंगे। इसमें डालने से हमारे सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है, आप इसे ज़रूर डालें। अब इसमें दो तेज़पत्ता, एक लाल मिर्च, एक बड़ी इलायची, दो लौंग, हाफ चम्मच जीरा डालकर चटकाएंगे। आंच को लो ही रखेंगे। लो रखने से क्या होगा कि हमारे जो मसाले हम डालेंगे वह जलेंगे नहीं। अब इसमें मसाले डालेंगे। सबसे पहले इसमें एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डाल, एक चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच जीरा और काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब डालेंगे वही सीक्रेट मसाला जिसके विषय में शुरू में बात किया था। यह मसाला है अजवाइन, सौंफ, जीरा और मेथी का पाउडर। है ना सीक्रेट मसाला? इस मसालों को डालने से हमारे पेट संबंधी जितनी भी गैस की प्रॉब्लम है वह कम हो जाती है।
आँच को लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पर ही हम मसालों को चलाएँगे, नहीं तो मसाले जल जाएँगे। अब हमने लहसुन और प्याज का जो पेस्ट बना रखा था ना, उसे डालेंगे। आँच को धीमा ही रखें, तेज़ ना रखें, नहीं तो जल जाएगा। अब वो सभी प्यूरी को, पेस्ट को आप उसमें डालें और डालकर उसे मिक्स करें। मसाले को कुछ देर तक भूनें। जब मसाले अच्छे से भून जाएँ और वह तेल छोड़ने लगे, तब उसमें मटर डालें। सॉरी, मैं बताना भूल गई, मटर को आप पहले ही दो मिनट गर्म पानी में उबाल लें। इसे सब्ज़ी बनाने में समय कम लगता है। आपकी इच्छा है, आप पहले भी इसे उबाल सकती हैं या सब्ज़ी बना, बनाते वक्त पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालें और मटर को पका सकती हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैंने इसे मटर को पहले ही दो मिनट उबाल लिया था, जिसे सब्ज़ी बनाने में समय कम लगे। अब इसमें दो चम्मच नमक डालेंगे और नमक डालकर इसे चलाएँगे। देखिए सब्ज़ी का कलर कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही खूबसूरत है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा बनेगा। अब जो हमने प्यूरी बनाई थी ना, उसी में थोड़ा सा पानी डालकर मैंने चला लिया है और वह पानी को अब सब्ज़ी में डालेंगे। पानी आप अपने सब्ज़ी के अकॉर्डिंग डालें या आपको जिस चीज़ के साथ खाना हो, जैसे रोटी या चावल, जिसके जैसा खाना हो आप वैसा ही इसकी ग्रेवी तैयार करें। गाढ़ा भी तैयार करें या पतला भी तैयार करें, जैसी आपकी इच्छा है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर और इसे ढक देंगे। अब कुछ देर के बाद इसमें पनीर डालें। सारे पनीर डालकर इसे चलाएँ और ढक्कन लगाकर इसे कुछ देर के लिए रख दें। पाँच से आठ मिनट तक इसे पकने दें और एक बार मटर को ये टच करके देख लें कि मटर हमारा पक गया है या नहीं। देखिए, सब्ज़ी हमारी पक गई है। <clears throat> अब इसमें हम गरम मसाला डालेंगे और गरम मसाला डालकर इसे कुछ देर के लिए ढक्कन लगाकर रख देंगे। देखिए, हमारी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। देखिए, ग्रेवी भी कितना अच्छा लग रहा है, बहुत ही प्यारा इसका कलर आया है और इसकी ग्रेवी भी अच्छी बनी है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी बनी है और ना ही पतली बनी हुई है। इसमें कसूरी मेथी डालेंगे, फ्रेश मलाई डालेंगे और मैंने पनीर का थोड़ा सा टुकड़ा क्रश करके रख लिया था, उसे भी इसमें डालकर गार्निश करेंगे। धनिया पत्ता डालें और धनिया पत्ता डालकर इसे कुछ देर के लिए ढककर रख दें। यदि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैंने और भी वीडियोस बनाई है, आप वहाँ पर जाकर, यूट्यूब पे जाकर आप उस वीडियो को भी देख सकती हैं और ये कमेंट कर सकती हैं कि और मैं इसमें क्या सुधार करूँ या इसमें और मैं क्या आपके लिए बनाऊँ, ये कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएँ। देखिए, अब सब्ज़ी हमारी रेडी है, अब आप इसे सर्व करें। देखिए, ये लग रही है ना शादियों में बनने वाली मटर पनीर की सब्जी। आप इसे एक बार ज़रूर बनाएँ, सभी आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे।